अस्सलाम Welcome to Top Kuwait News. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप लोग कुवैत में रहते हो और अपनी सिविल आईडी को ख़ुद से ही ऑनलाइन रीन्यू करना चाहते हैं तो ये आज की वीडियो आप तमाम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दो तरह के तरीके हैं सिविल आईडी को रीन्यू करने के। तो अगर आप जाना चाहते हैं तो आखिर तक वीडियो को देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ सके कि वो तरीके कौन से हैं और वो काफ़ी सिंपल तरीके हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको वेबसाइट बता दूं जो कि ये अभी आप स्क्रीन पर लिखी हुई देख सकते हैं और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो वेबसाइट है www.e.gov.kw है। किस तरह ऑनलाइन रीन्यू करना है, ये जो वेबसाइट है सबसे पहले आपने ये ओपन करनी है। फिर आपकी जो लैंग्वेज है, यानी कि आपकी जो ज़बान है, इंग्लिश है या जो भी आपकी लैंग्वेज है, उसको आपने सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपना सिविल आईडी नंबर जो है उसको ऐड करना है। आईडी कार्ड के पीछे नंबर एक लिखा होता है, सीरियल नंबर होता है वो, उसको भी वो बैक साइड पे होता है, उसको भी ऐड करना है। उसको ऐड करने के बाद उसके बाद आपने अपना सेल फ़ोन नंबर जो है उसको एंटर करना है, जिसके बाद आपको एक वेरिफिकेशन जो नंबर है उसका मैसेज आएगा। फिर आपका जो ब्लड ग्रुप है वो आपने बताना है, मगर जो ब्लड ग्रुप है वो बताना ऑप्शनल है, अगर आप बताना चाहते हैं तो ठीक है, वरना ज़रूरी नहीं है। फिर इसके बाद आपको लाजमी लैब की रिपोर्ट अपलोड करनी पड़ेगी। उसके बाद फिर आप से जिस तरह के भी कागजात यानी कि डॉक्यूमेंट के हवाले से पूछा जाता है वो लगाने होंगे, यानी कि उनको अटैच करना होगा, उनकी डिटेल लिखनी होगी। फिर इसके बाद आपके नंबर पर एक रेफरेंस का मैसेज आएगा जिसे आप ट्रेस कर सकते हैं अपनी सिविल आईडी को। फिर इसके बाद वो दो या तीन दिन चेक करने में लगा देंगे आपका जो तमाम डाटा है उसको। इसके बाद वो आपको एक लिंक सेंड करेंगे जिसके बाद आपको ऑनलाइन पेमेंट करनी होगी। जो आपने ऑनलाइन पेमेंट करनी है वो पाँच के डी करनी होगी। ऑनलाइन कार्ड की जो फीस है वो पाँच के डी है। इसके बाद आप अपना कार्ड को ले सकते हैं वहाँ पर जाकर, या इसके अलावा होम डिलीवरी की सहूलत भी शुरू हो गई है। अब बढ़ते हैं दूसरे तरीकाकार की तरफ, तो वो ये है कि आपको अपने सेल फ़ोन से ही एक नंबर को डायल करना होगा जो कि ये है, अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं one double eight double nine double eight, जिसमें फिर आपको अरबी या इंग्लिश को सिलेक्ट करना करने का बोला जाएगा। फिर इसके बाद आपको सर्विस नंबर वन और वॉइस लिस्ट पूछा जाएगा। जब वॉइस लिस्ट पूछा जाएगा तो फिर आपको सिविल आईडी नंबर को एंटर करना होगा। तो फिर इसके बाद आपकी की गई रिक्वेस्ट जो है वो प्रोसेस में चली जाएगी। इसके अलावा ये कि अगर आप लोगों को Public authority for civilisation का नंबर चाहिए तो आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं और नोट कर सकते हैं, जो कि one eight double four double four seven है। तो ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.